लोकेश कनगराज तमिल सिनिमा के सबसे सफल और चर्चित फिल्मेकर्स में से एक है अब वो सुपस्टार रजनिकान के साथ काम करने जा रहे है फिलाल इस प्रोजेक्ट को थलाइवर 171 बुलाय जा रहा है ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी इसे पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएंगा इसलिए लोकेश फिल्म में बॉलिवूड के स्टार को कास करना चाते है इस रोल के लिए उन्होंने शारुक खान से मुलाकात की मगर शारुक खान ने रजनिकान की इस फिल्म में ये रोल करने से इनकार कर दिया बताया गया है कि थलाइवर 171 में एक जरूरी रोल है हलाकि इस रोल की लंबाई स्पेशल अप्यरंस जितनी है इस रोल के लिए उन्होंने पिछले दिनों शारुक खान को अप्रोच किया लोके शारुक से मिले और उन्हें बताया कि वो किस तरह की फिल्म बनाना चाहते है शारुक को सबजेक्ट अच्छा लगा मगर उन्होंने ये रोल करने से मना कर दिया उनका मानना है कि वो पिछले कुछ सालों में कई फिल्मों में guest role कर चुके है इसमें ब्रह्मस्तर से लेकर Tiger 3 जैसी कई फिल्में शामिल है इसके अलावो वो आने वाले दीनों में أपनी BTR सुहाना की फिल्म The Wing में भी cameo कर रहे है फिलाल वो इन guest roles से दूरी बनाना चाहते है अब वो सिर्फ full-fledged filmों में ही काम करना चाहते है वो रजनिकान का बहुत सम्मान करते है मगर वो उनकी film में ये role नहीं कर पाएंगे हाला कि शारुखा ने लोकेश के साथ लीड रोल में काम करने में दिल्चस्पी रखी है मगर वो थलाइवर 171 का हिस्सा नहीं बनेंगे मुंबई से विधिता प्रताप नेशन नाओ